हालो एन वल्कम आज टोईस पिटारा में मैं लेकर आई हूँ आपके लिए यह रिमोट कंट्रोल वार टैंक और आज इस इंट्रस्टिंग से टैंक के रिव्यू के साथ साथ मैं बताने वाली हूँ आपको इसके बारे में खुमसारी इंट्रस्टिंग इंफोमेशन तो इस बॉक्स की अगर हम पैकेजिंग चेक करें तो इसके फ्रंट में है ट्रांस्पेरिन शीट के पीछे टैंक, चार्जर, रिमोट और बैटरीज और इसके बैक साइड में है टैंक की दो फोटोज और उसके साथ उसके फीचर्स एक्स्प्लेइन किये गए हैं इसी तरीके इसे इसके राइट साइड और लेप साइड और इनफाक्ट टॉक में भी टैंक की पिक्चर्स दी गई हैं तो आओ, चेक करते हैं, अंबॉक्स करते हैं और पता लगाते हैं कि ये टैंक तिक तक ऐसा है और काम कर से करता है तो ये आगया है टैंक बॉक्स से बाहर So friends, this is our war tank ready for the battle और इसे operate करने के लिए हम इसमें फिट करेंगी ये तीन चार्जबल बैटरीज और इस टैंक के पैक के साथ हमें ये चार्जर मिलता है इन बैटरीज को चार्ज करने के लिए तो चलो अब इन बैटरीज को इस बॉटन स्लोट में फिट करते हैं तो आप इस तरीके से नॉर्मल बैटरीज की तरह इन चार्जबल बैटरीज को भी बॉटन स्लोट में फिट कर सकते हो और इसे कवर करने के बाद आप रेड बटन को अन करेंगे और इस तैंक की मुव्मेंट के लिए हमें यूज करना होगा ये रिमोट कंट्रोल जिसमें हमें दो डबल अ साइस बैटरी खुद से फिट करने होंगी फ्रेंज आपको पता है इंडिया का जो लेटेस्ट और मोस्ट एडवांस बैटल टैंक है उसका नाम है अर्जुन मार्क वन अलफा उसे हंटर किलर के नाम से भी जाना जाता है अर्जुन टैंक पूरी तरीके से इंडिया में बना है और इसमें ऐसे कमाल के सेंसर्स लगे हैं जो की राग के वक्ट भी टारगेट पे आक्यूरेटली हिट करते हैं और इन फैक अर्जुन टैंक अपना टारगेट खुद ही डून सकता है वो मूविंग टारगेट पे भी सर्टीक निशाना लगाता है तो फ्रेंज आप देख सकते हैं कि इस टैंक में ये कैमोफलाज प्रिंट बहुत जादा अट्राक्टिव लग रहा है जिसकारण से ये सैंड के साथ असानी से कैमोफलाज हो सकती है इसके फ्रंट में ये गन में इजी मूवमेंट पॉसिबल है और इसके बॉटम में 4 रबर टायस दिये गए हैं लेकिन इसके लुक को रियल कंप्लीट लुक देने के लिए इसमें मल्टिपल टायस दिये गए हैं जो कि रियल टैंक में होते हैं तो अब इसके टॉप में इस बाटन को प्रेस करके देखते हैं तो आप देख सकते हो कि इस बटन को प्रेस करने से इस टैंक में से आती है साउंड और म्यूजिक फ्रेंज आपने फिल्मों में देखा होगा कि टैंक का ये टॉप पार्ट 360 डिग्री तक रोटेट करके दुश्मन पर हमला कर सकता है ठीक उसी तरीके से इस आज सी टैंक में भी 360 डिग्री तक रोटेशन पॉसिबल है तो फ्रेंज आप देख सकते हैं कि इस रिमोट में दिये गए हैं ये लेफ्ट साइड में फ्रंट और बाक मूब्मेंट के लिए बाटन और राइट साइड में लेफ्ट और राइट मूब्मेंट के लिए बाटन तो अब चेक आउट करते हैं कि इनको प्रेस करने से इसकी तो आप देख सकते हैं इसका फ्रांट और बाक मुवमेंट एकदम एफेक्टिवली काम कर रहा है तैंक के स्ट्रक्चर को अगर हम समझें तो इसे बेसिकली टू पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है ये बॉटम पार्ट को हल कहते हैं और टॉप पार्ट को टरेंट कहा जाता है ड्राइवल सीथ हल में होती है और मशीन गन टरेंट पे फिट होती है और आपको पता है कि इस tank में multiple tires क्यों होते हैं उसका reason है कि ये tank बहुत जादा heavy होता है और इसमें अगर normal vehicle की तरह tires होंगे तो tank जमीन में धस जाएगा इसलिए इस tank के proper weight distribution के लिए multiple tires लगाए जाते हैं ताकि ये जमीन पर आसानी से चल पाए आसी जाए ज जाए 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 बीड़ देड़ का जाए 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 तो फ्रेंज अगर आप इसी तरीके से लेटेस् टेंडिंग टॉइस के रिव्यूज के साथ-साथ उनके बारे में इंट्रस्टिंग इंफोर्मेशन जाना चाहते हो तो मेरे चानल को लाइक, सब्सक्राइबर, शेयर जरूर करना और हाँ बेल आइकन को भी जरूर से प्रेस कर देना ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप के पास पहुँच जाए तो जब तक मैं अपनी अगली वीडियो के साथ आँ, तब तक के लिए बाबाई